Hello guys welcome to Current Affairs Funda आपको बताना चाहूँगा कि अभी United India Insurance Company Limited में वैकेंसीज आई हुई हैं और ये जो इंश्योरेंस कंपनी है, ये भारत सरकार की है Government of India undertaking company है, जो कि एक पब्लिक जनरल इंश्योरेंस कंपनी के अंतर्गत में आती है। और यहाँ पर जो है Administrative Officer एओ की पोस्ट निकली हुई है। ये जो है एक तरीके से पूरा जो एडमिनिस्ट्रेशन कंट्रोल होता है उसके लिए ऑफिसर्स एलोकेटेड होते हैं तो इनको बोलते हैं एओस ठीक है? Administrative Officer तो इनकी वैकेंसीज यहाँ पर निकाली गई हैं 250 अलग अलग जगह पर वैकेंसीज आती हैं, जैसे आप देखेंगे एनआईसीएल की हो गई, या फिर आप देखें एनआईएसीएल की हो गई, या एल आई सी ए ओ की हो जाती है, ठीक है? तो ये जो वैकेंसीज हैं Administrative Officers की, ये इसी नंबर्स में आती हैं 250 के आसपास में, कहीं पर 300 आ जाएँगी। तो अप्लाई करने वाले काफ़ी सारे लोग यहाँ पर अप्लाई करते हैं। जो इसका पूरा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, वो मैं आपके साथ यहाँ पर शेयर कर दूँगा। तो यहाँ पर जो पोस्ट हैं, वो आप देख लें कि कैटेगरी वाइज पोस्ट कितनी कितनी है। अनरिजर्व की पोस्ट है 102, ईडब्ल्यूएस की 24 है, ओबीसी की 67 है और एसटी और एससी की 37 और 20 यहाँ पर है। तो टोटल जो पोस्ट हैं वो है 250। कौन कौन लोग यहाँ पर अप्लाई कर पाएँगे, ये पूरी जानकारी इन्होंने इस नोटिफिकेशन में दी है, वो मैं एक्सप्लेन करके आपको बताता हूँ। सबसे पहली चीज़ है कि जो एलिजिबिलिटी कंडीशंस हैं वो आपकी फुलफिल होनी चाहिए कब तक, इकतीस बारह दो हज़ार तेईस तक, ठीक है। मतलब 31 दिसंबर 2023 तक अगर आप ग्रेजुएटेड हैं तब आप अप्लाई कर पाएँगे। A citizen of India can also apply, मतलब भारत का नागरिक होना जो है ये मैंडेटरी है। आ सब्जेक्ट टू नेपाल, इनके लिए अलग अलग जो है वो क्लॉजेज मेंशन कर रखे हैं। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन देख लो क्या क्या है यहाँ पर है। तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में मेंशन कर रखा है कि candidate must possess certificate and proof of passing the qualifying examination as on 31st of December 2023. The minimum educational qualification requires a degree with 60% marks, 55% S C S T के लिए। यहाँ पर भी वही सेम है जो अभी आपने देखा कि एन आई सी एल का निकला था, उसमें भी सेम यही कंडीशंस थी। तो इन्होंने मेंशन कर रखा है कि आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए 60% अनरिजर्व के लिए, बाकी जो S C S T category है इनके लिए 55% से भी काम चल जाएगा, ठीक है। ये कहा गया है कि कोई भी क्वालिफिकेशन है वो मेंशन होगी ऊपर एवं should be obtained from any recognized university, मतलब जो Government of India, UGC, AICTE अगर इसमें से भी कुछ है अप्रूव्ड है तो वो लोग ही केवल यहाँ पर अप्लाई कर पाएँगे, ठीक है, with appropriate pattern like ten plus two plus three, ठीक है। तो ten plus two plus three का मतलब ये हुआ कि पहले आपने टेंथ पास किया, फिर आपने ट्वेल्थ किया, उसके बाद में तीन साल आपने डिग्री ली। तो अगर कोई बंदा बीटेक करा हुआ है, उसने टेंथ किया होगा, फिर उसने ट्वेल्थ किया होगा, फिर उसने चार साल का बीटेक करा होगा, तो वो भी यहाँ पर अप्लीकेबल रहेगा इन जॉब्स के लिए, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। और रिजल्ट लेकिन इकतीस बारह दो हज़ार तेईस से पहले आपका आ जाना चाहिए, वो चीज़ यहाँ पर है। और परसेंटेज क्राइटेरिया जो है वो ग्रेजुएशन में आपका मैंडेटरी है, जो कि इतना होना चाहिए। फिर है working knowledge of computer is must, ठीक है, मतलब आपको कंप्यूटर की नॉलेज जो है वो आनी चाहिए, कोई ना कोई डिग्री डिप्लोमा सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए।
एज ग्रुप कितना है? 21 से 30 साल के बीच के लोग सभी यहाँ पर अप्लाई कर पाएँगे, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर हो जाती है। इसके बाद आप देखेंगे कि रिलैक्सेशन मिलता है अलग-अलग, अ, अ, एज ग्रुप और अलग-अलग जो, अ, अलग-अलग कास्ट है उसके हिसाब से, ठीक है। यहाँ पर इन्होंने कुछ और चीज़ें मेंशन कर रखी हैं। आप थोड़ा सा और, अ, नेक्स्ट पेज पर जाओगे तो आपको इसके पैटर्न और बाकी सब चीज़ों के बारे में पता चलेगा। एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस एक हज़ार रुपये प्लस जीएसटी है यहाँ पर, और एस सी एस टी के लिए फ़ीस जो है ढाई सौ रुपये केवल है, प्लस जीएसटी एप्लीकेबल है। ऑनलाइन एग्जामिनेशन जो है वो आपका स्टार्ट हो रहा है आठ जनवरी से, और लास्ट डेट होगी इस पूरे फॉर्म को भरने की वो होगी तेईस तारीख, ठीक है। तेईस जनवरी तक आप लोग इस फॉर्म को भर पाएंगे। इसी दौरान आपको पेमेंट भी करना है, और जो आपका एजुकेशनल, अ, क्वालिफिकेशन के साथ में जो ये सारी डिटेल है, इसके बाद में जो आपका एडमिट कार्ड आएगा ऑनलाइन टेस्ट का, तो वो यहाँ पर कहा गया कि वो आ जाएगा दस दिन पहले जो आपकी टेंटेटिव ऑनलाइन एग्जामिनेशन की डेट होगी उससे पहले। तो अभी फर्दर कम्युनिकेशन में ये सारी चीज़ें आगे आपको बताते चलेंगे। एप्लीकेशन प्रोसेस प्रोसीजर में इन्होंने मेंशन कर रखा है कि पहले जो डिटेल गाइडलाइंस है वो आप देख लेना अच्छे से। रजिस्ट्रेशन होगा, पेमेंट फी करोगे, फिर आपके डॉक्यूमेंट्स वगैरह हैं, और उसके बाद में candidate are advise to read all the जितने भी इंस्ट्रक्शंस हैं, जो गाइडलाइंस हैं, वो आपको पढ़ लेनी है। सिलेक्शन परफॉर्मेंस जो है वो आपकी इस तरीके से मेजर की जाएगी कि जो ऑनलाइन, अ, एग्जामिनेशन है और प्लस आपका इंटरव्यू है। तो ऑनलाइन एग्जामिनेशन में इन्होंने मेंशन कर रखा है कि जो भी कैंडिडेट अपीयर करेंगे उनको रीजनिंग, इंग्लिश, क्वांट और general awareness with special reference to financial sector, ये आपके क्वेश्चंस आएंगे, कंप्यूटर आपका आएगा। तो ये सारी चीज़ें आपके एग्जामिनेशंस का हिस्सा रहेंगी। वैसे आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करना चाहूँगा कि Current Affairs Funda पर आपको ये सारी चीज़ें बहुत ही सिस्टमेटिक और काफ़ी कम प्राइस में मिल जाएंगी। हमारा रीजनिंग का कंप्लीट पैकेज है जिसमें हम आपको सब कुछ कवर कराते हैं। प्री प्लस मेंस का ये टू डबल नाइन का है। अगर आप करंट अफेयर्स को ऑप्ट करेंगे तो ये भी टू डबल नाइन का है, जिसमें सारी पीडीएफ ए टू जेड हमने यहाँ पर प्रोवाइड करा रखी है। मतलब जो फाइनेंशियल अवेयरनेस है या जितनी भी चीज़ें आपके एग्जामिनेशन के लिए ज़रूरी चाहिए होती है वो सब हमने एक ही पैकेज में आपके लिए प्रोवाइड करा रखी हैं, तो आप इसको देख सकते हैं। इसके बाद में इन्होंने अगली जो गाइडलाइन है वो कुछ कुछ और बता रखा है कि आगे फर्दर जो बेंचमार्क डिसेबिलिटीज़ है उनके लिए क्या क्या होगा। आपके लिए बस इतना ही इंपॉर्टेंट है। एग्जामिनेशन के सेंटर आपको अलॉकेट हो जाएंगे जब आपका फॉर्म फाइनल सबमिशन हो जाएगा, तो जब कॉल लेटर आएगा तो उसमें चीज़ें पता चलेंगी, जो जो आप फुलफिल करोगे उसके हिसाब से ही ये सारी चीज़ें रहेंगी। आपका वहाँ पर सेंटर पर वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद आपके फर्दर जो एग्जामिनेशन है वो आपका होगा, बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन होगा, बहुत सारे और भी अलग-अलग फेजेस होते हैं। तो ये फॉर्म आप लोग भर दीजिएगा अगर आप इंटरेस्टेड हैं। बाकी पास जरूर कर देना इस वीडियो को ताकि और भी लोग जो हैं वो यहाँ पर इस एग्जामिनेशन के थ्रू अपनी प्रिपरेशन को आगे नेक्स्ट लेवल पर ले जाएं। और हर एक चीज़ आपको Current Affairs Funda provide करा रहा है, तो आप इस Current Affairs Funda के मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जिसमें आपका reasoning, DI, combo, prelims, mains, test series, everything is given in a well format. तो आप इसको देखें, अपनी अच्छी तैयारी करें और अपना फाइनल सिलेक्शन लें। Thank you so much guys, have a good day to all of you. Once again we will meet in the next video.